हाय फ्रेंड्स कभी कभी ऐसा होता है कि हमें कुछ टेस्टी और चटपटा खाने का मन करता है, लेकिन समझ में नहीं आता कि क्या बनाए जो घर में पड़े हुए सामान से झटपट तैयार हो जाए और खाने में एकदम टेस्टी भी लगे। तो आज मैं ऐसी ही रेसिपी लेकर आई हूँ जो खाने में टेस्टी होने के साथ साथ सिंपल और हेल्दी भी है। तो देर किस बात की, चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है दो कच्चे आलू। ये कच्चे आलू है, उबले हुए आलू नहीं है। इन्हें मैंने छील कर धुल कर पानी में भिगो कर रख दिया है ताकि ये काले न पड़े। अब क्या करेंगे, इन आलूओं को काट लेंगे। इन्हें हमें रफली छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। ये देखिए, हमें इस तरीके से रफली काट लेना है। अब मैंने आलूओं को कट कर लिया है। अब क्या करेंगे, इन्हें एक मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे। साथ ही इसमें ज़बरदस्त फ्लेवर लाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ दही। तो यहाँ मैंने आधा कप दही लिया है। अगर आपको दही नहीं पसंद है तो आप पानी भी डाल सकते हैं। इसके बाद इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च और दो टुकड़ा अदरक का। इसके बाद इसे ग्राइंड कर लेंगे। इसे हमें इस तरीके से एकदम महीन और बारीक ग्राइंड करना है। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे और उसमें डालेंगे एक कप सूजी। सूजी आप मोटा या महीन वाला कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अब क्या करेंगे, इसमें सूजी डालने के बाद इसे मिक्स करेंगे। इसमें अभी हम पानी नहीं डालेंगे, अगर हमें जरूरत पड़ेगा तभी हम पानी डालेंगे। तो ये देखिए, मैंने इसे मिक्स कर लिया है और मुझे पानी डालने की जरूरत नहीं पड़ी। अगर आपका मिक्सर थोड़ा सा गाढ़ा है तो उसमें पानी डाल दीजिए। अब इसे ढककर पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। पंद्रह मिनट बाद इसे चेक करते हैं। अब ये देखिए, ये मिक्सचर पहले से थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है क्योंकि सूजी ने सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी को मेंटेन करेंगे। ये देखिए, हमें घोल की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके की चाहिए, न तो बहुत ज्यादा गाढ़ा और न ही बहुत ज्यादा पतला। अब इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, एक छोटा चम्मच चीनी और एक टेबल स्पून तेल। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि चीनी इसमें अच्छे से घुल जाए। अगर आपको चीनी का फ्लेवर नहीं पसंद है तो आप इसमें चीनी स्किप भी कर सकते हैं। अब ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से घोल लिया है। अब इसे साइड में रख देंगे। इसके बाद फ्लेम पर चढ़ाएँगे एक पैन और उसमें डालेंगे एक लीटर के जितना पानी। इसके बाद इस पर एक स्टैंड रखेंगे। आपके पास अगर स्टैंड नहीं है तो आप कोई कटोरी या प्लेट भी रख सकते हैं। अब पानी में बॉयल आने देंगे। तब तक हमने जो सूजी का मिक्सचर तैयार करके रखा था उसमें डालेंगे इनो। इनो मार्केट में बड़ी ही आसानी से मिल जाता है। अगर आपके पास इनो नहीं है तो आप बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैं एक छोटा चम्मच इनो डाल रही हूँ। अगर आप पाउच वाला इनो ले रहे हैं तो एक पाउच इसमें डाल दीजिए। इसके बाद इसे एक्टिवेट करने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ आधा नींबू का रस। नींबू का रस डालते ही आप देख सकते हैं कि इसमें झाग आ गया है। अब नींबू का रस डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इनो डालने की वजह से यह मिक्सचर एकदम लाइट हो गया है और हमारा नाश्ता भी एकदम सॉफ्ट, फ्लफी और जालीदार बनकर तैयार होगा। इनो डालने के बाद इस मिक्सचर को हमें ज्यादा देर तक नहीं रखना है। अब मैंने इस तरीके का टिफिन ले लिया है। आप चाहे तो कोई बाउल या थाली का भी यूज कर सकते हैं।
अब इस टिफिन में डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और उसे एक ब्रश की हेल्प से चारों तरफ स्प्रेड कर देंगे ताकि हमारा नाश्ता इसमें जाके चिपके नहीं। अब ये देखिए, मैंने तेल को चारों तरफ अच्छे से लगा दिया है। अब हमने जो सूजी का मिक्सचर तैयार करके रखा था उसे इसमें डाल देंगे। सारे मिक्सचर को हम इसमें डाल देंगे। इसके बाद इसे हम थोड़ा सा इस तरीके से टैप कर देंगे ताकि सारा मिक्सचर अच्छे से सेट हो जाए। अब हमने जो पानी कढ़ाई में रखा था उसमें भी बॉयल आ गया है। अब हमने टिफिन में जो मिक्सचर रखा था उसे इसके ऊपर रख देंगे और इसे ढक कर 15 से 20 मिनट के लिए पकने देंगे। इसे पकाते समय हमें फ्लेम को मीडियम टू हाई रखना है, लो बिल्कुल नहीं रखना है, नहीं तो इसमें स्पंज नहीं बनेगा। अब 15 मिनट हो चुका है, इसे खोलकर चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये साइज में पहले से काफी बड़ा हो गया है। यह अंदर से पका है कि नहीं, इसे चेक करने के लिए हम एक टूथपिक या कोई लकड़ी का टुकड़ा लेंगे और इसे इसके अंदर इस तरीके से डाल देंगे। ये देखिए, एकदम क्लीन निकल कर आया है। इसका मतलब कि यह अंदर से भी पक चुका है। अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। ये देखिए, ये अब एकदम ठंडा हो चुका है। अब क्या करेंगे, एक चाकू लेंगे और इसे साइड में इस तरीके से डालकर चारों तरफ घुमाएंगे ताकि यह पैन से छूट जाए। इसके बाद एक प्लेट लेंगे और उसके ऊपर नाश्ते को इस तरीके से उल्टा रखकर थपथपाएंगे ताकि यह पेंदी से भी छूट जाए। अब इसे धीरे से इस तरीके से उठाएंगे। ये देखिए, बड़ी ही आसानी से यह निकल गया है। आप देख सकते हैं कि यह कितना सॉफ्ट और स्पंजी बनकर तैयार हुआ है। अब क्या करेंगे, एक चाकू लेंगे और इसे कट करेंगे। कट करने के तरीके से ही आप देख सकते हैं कि यह कितना सॉफ्ट और स्पंजी बनकर तैयार हुआ है। अब इसकी एक स्ट्रिप लेंगे और इसके ऊपर फिर से इस तरीके से कट लगाएंगे। आप इसे अपनी पसंद का कोई भी शेप दे सकते हैं। मैं इसे छोटे-छोटे स्टिक्स का शेप दे रही हूँ। अब ये देखिए, एकदम सॉफ्ट स्टिक्स बनकर तैयार हुए हैं। आप देख सकते हैं कि इसके अंदर कितनी जालियां पड़ी हुई हैं। ये एकदम सॉफ्ट और स्पंजी बनकर तैयार हुआ है। अब इसी तरीके से मैंने सारे स्टिक्स को कट कर लिया है। अब क्या करेंगे, एक पैन को फ्लेम पर रखेंगे और उसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाए उसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच राई, एक छोटा चम्मच सफेद तिल। सफेद तिल डालने से नाश्ते में एक नटी फ्लेवर आता है और यह कैल्शियम से भी भरपूर होता है, इसलिए आप सफेद तिल जरूर डालें। इसके बाद इसमें डालेंगे दो कटा हुआ हरा मिर्च। इसकी जगह पर आप लाल मिर्च का भी यूज कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा कड़ी पत्ता। अब इन सभी को थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। जैसे ही यह चटकने लगे इसमें डालेंगे एकदम थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर मैं सिर्फ कलर के लिए डाल रही हूँ, इससे नाश्ते में बड़ा ही अच्छा कलर आएगा। अब क्या करेंगे, इसे भी थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। इसके बाद हमने जो स्टिक्स तैयार करके रखा था उसे एक एक करके पैन में डाल देंगे। सारे स्टिक्स को पैन में डालने के बाद इसे थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। एक साइड से जब यह पक जाए तो इसे हम हल्के हाथ से इस तरीके से पलट देंगे। इसे हमें हल्के हाथ से ही पलटना है क्योंकि यह नाश्ता बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी है। अगर हम जरा सा भी ज्यादा जोर लगाएंगे तो यह नाश्ता टूट जाएगा।
अब ये देखिए, मैंने इसे अलट पलट करके अच्छे से पका लिया है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है। अब यह नाश्ता बिल्कुल रेडी है। अब क्या करेंगे, हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे सर्व कर लेंगे। अब ये देखिए, हमारा एकदम टेस्टी और यम्मी नाश्ता तैयार है। कितना प्यारा गोल्डन कलर इसमें आया है। जो भी इसे एक बार देखेगा उसे खाने का मन कर देगा। ये नाश्ता अंदर से एकदम सॉफ्ट और ऊपर से एकदम क्रिस्पी होता है। एक मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी जालियाँ पड़ी हैं इसके अंदर। कोई भी देखकर यह कह सकता है कि यह एकदम सॉफ्ट और स्पंजी बनी है। इसे आप टोमेटो सॉस या ग्रीन चटनी किसी के साथ भी खा सकते हैं। यह इतनी ज़्यादा टेस्टी और चटपटी होती है कि इसे आप बिना चटनी के भी खा सकते हैं। यह रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.